C I E T N C E R T के ज़रिए पेश है तीसरी जमात के लिए माहौलियाती साइंस की समई दरसी किताब Aas Pass. सफ़ा नंबर एक, सबक पहला। डाल डाल पर, ताल ताल पर। माँ, आज मुझे स्कूल भेज दो ना। दो दिन से घर पर बैठे बैठे बोर हो गई हूँ, पूनम बोली। माँ ने जवाब दिया, तुम्हें अभी भी बुखार है, बाहर जाकर चारपाई पर लेट जाओ। चारपाई पर लेटे लेटे पूनम को नींद आ गई। अचानक उसके चेहरे पर कुछ गिरा। वो हड़बड़ा कर उठी। उसने अपने गाल पर हाथ लगाया। उफ, ये किसकी शरारत है? कबूतर की या कौवे की? हम्म, कौवे की ही लगती है। इस सफ़े पर एक तस्वीर दी गई है। ये तस्वीर एक दरख्त की है। इस दरख्त पर मुख्तलिफ़ परिंदे और कुछ janwar हैं। एक शाख पर कौवा, एक शाख पर गिलहरी और एक पर कबूतर बैठा है। पिछली शाख पर लंगूर मौजूद है। कुछ तितलियाँ, तोते और गौरैया भी बैठी है। कोने में एक कोयल भी मौजूद है। कुछ चींटियाँ तनों और पत्तों पर चल रही हैं। बच्चे अपने एतराफ़ के अफराद अशिया को देख और समझकर बहुत कुछ सीखते हैं। इस सबक की मदद से दर्जे के बैरूनी माहौल से मुतारिफ़ कराया जाए, महज़ दर्जे में बैठकर पढ़ा न जाए। सफ़ा नंबर दो। पूनम ने पेड़ पर कई janwar देखे। तुम्हें तस्वीर में पेड़ों पर कौन-कौन से janwar दिखाई दे रहे हैं, उनके नाम लिखो। Dash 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 dash. Poonam ने ज़मीन से एक पत्ता उठाया और बीट को साफ किया। गाल अभी भी चिपचिपा था। उसने सोचा, सामने तालाब में धो आती हूँ। इस सफ़े पर एक तालाब की तस्वीर दी गई है। तालाब में पानी है और उस पानी में मेंढक, भैंसे, एग्रेट और तालाब के किनारे पर कछुआ, बकरी और पूनम है।
पूनम ने तालाब पर किन किन जानवरों को देखा? तस्वीर देखकर उनके नाम लिखो। डैश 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 डैश। किताब में जानवर लफ्ज़ का इस्तेमाल हर किस्म के जानवर जैसे कीड़े makoude, परिंदे, रेंगने वाले और दूध देने वाले जानवर वगैरह के लिए किया गया है। इस उम्र के बच्चे कीड़े makoude या सांप और छिपकली की ज़्यादा बारीकी से दर्जाबंदी नहीं कर सकते। आप भी मालूम कीजिए कि बच्चे लफ्ज़ जानवर का क्या मफ़हूम समझते हैं। बच्चों को मुख्तलिफ़ जानवरों के बारे में मज़ीद मालूमात हासिल करने की तरगीब दें। सफ़ा नंबर तीन। तालाब पर दिखाई देने वाले जानवरों की नकल यानी एक्शन करके दिखाओ। कौन सा जानवर क्या हरकत करता है? जानवरों की अलग अलग आवाज़ें निकालो। जानवरों के चलने का अंदाज़ जुदा जुदा होता है। कुछ चलते हैं तो कुछ रेंगते हैं, कुछ उड़ते हैं तो कुछ तैरते हैं, कुछ पैरों की मदद लेते हैं तो कुछ परों की। बाज़ तो दुम का भी सहारा लेते हैं। तुमने भी बहुत सारे जानवर देखे होंगे। उनमें से कौन कौन से जानवर उड़ते हैं? डैश डैश डैश। रेंगते हैं। डैश डैश डैश। चलते हैं। डैश डैश डैश। फुदकते हैं। डैश डैश डैश। परों वाले हैं। डैश डैश डैश। पैरों वाले हैं। डैश डैश डैश। दुम वाले हैं। डैश डैश डैश। जानवर मुख्तलिफ़ जगहों पर रहते हैं। बाज़ पेड़ों पर रहते हैं तो बाज़ पानी में। कुछ ज़मीन पर रहते हैं तो कुछ इसके नीचे और कुछ आसमान में उड़ते हैं। बाज़ तो हमारे घरों में भी रहते हैं। जानवरों के रंग रूप, चाल, आवाज़ वगैरह बगौर देखना, उनकी नकल उतारना बच्चों को बहुत दिलचस्प लगता है। जानवरों की मुख्तलिफ़ किस्म देखकर उनके अलग अलग गिरोह बनाने से दर्जाबंदी की शुरुआत होती है। सफ़ा नंबर चार। मुंदरजा ज़ैल जानवरों को देखो। उनमें से जो जानवर तुम्हारे घर में रहते हैं, उनमें रंग भरो।
यहाँ एक कोलाज में मुख्तलिफ़ janwar दिखाए गए हैं। यहाँ हाथी, घोड़ा, कुत्ता, मुर्गा, बिल्ली, चील, गिरगिट, चूहा, छिपकली, कॉकरोच, झींगर, मछली और बत्तख की तस्वीर दी गई हैं। सफ़ा नंबर पाँच। यहाँ कुछ जानवरों की अधूरी तस्वीरें हैं, उन्हें पूरा करो और उनके नाम नीचे लिखो। यहाँ तीन तस्वीर दी गई हैं। पहली तस्वीर में एक कुत्ते की अधूरी तस्वीर है, दूसरी तस्वीर मछली की है और तीसरी कॉकरोच की है। मैं कौन हूँ? पहेली में मेरा नाम तलाश करो और उस पर निशान लगाओ। एक मिसाल दी गई है। सफ़े की बाईं जानिब एक जदूल दिया गया है, जिसमें मुख्तलिफ़ कॉलम हैं। पहले कॉलम की पहली लाइन में दाल, काफ, छू, अलिफ, गाफ। दूसरी लाइन में रे, बन, में, ढ, काफ। तीसरी लाइन में चे, दाल, सीन, मीम, पे। चौथी लाइन में काफ, रे, ह, अलिफ, पेश, नून। पांचवी लाइन में मीम, काफ, ड़ी, लाल, वाव और जीम। छठी लाइन में के, चू, अलिफ, मीम, छा अल्फाज लिखे गए हैं। इसकी बाईं जानिब एक पहेली दी गई है। पहली पहेली, छत पर बैठकर केला खाऊं, इधर उधर मैं कूद लगाऊं। इसका जवाब है बंदर। दूसरी पहेली, दीवारों पर जाल बनाऊं, जिसमें कीड़ों को फंसाऊं। तीसरी पहेली, रात जाग कर मैं बिताऊं, दिन निकले तो मैं सो जाऊं। चौथी पहेली, टर टर की रट लगाऊं, फुदक फुदक कर पानी में जाऊं। पांचवी पहेली, बारिश के बाद नज़र में आऊं, पाँव नहीं पर रेंगता जाऊं।
छठी और आखिरी पहेली। धीमी चाल से चलता जाऊँ, दौड़ फिर भी मैं जीत जाऊँ। पहेली नंबर छः, पंचतंत्र की कहानी खरगोश और कछुआ से माखूज है। बच्चों को पंचतंत्र की और कहानियाँ सुनाकर मज़ीद कहानियाँ पढ़ने के लिए हौसला अफजाई करें। सफ़ा नंबर छः, इस सफ़े पर एक कोलाज दिया गया है। यहाँ मोर अपने खुले पंखों के साथ बनाया गया है। तितली, एक कुत्ता, एक घोड़ा और एक तोते की तस्वीर बनाई गई है। इन तस्वीर में जो रंग भरे गए हैं, वो आपकी हाथ की उंगलियों की छाप के ज़रिए भरे गए हैं। जादू उंगलियों का। तस्वीर में देखकर बताओ कि कौन से निशान उंगलियों के हैं और कौन से अंगूठे के। तुम भी इसी तरह रोशनाई या गीले रंग से कागज़ पर जानवरों की तस्वीरें बनाओ। मिसाल में दी गई तस्वीरों की नकल मत करना, बल्कि खुद सोचकर बनाना। इन तस्वीरों से अपने स्कूल और घर को सजाओ। बच्चों को तख्लीकी कामों जैसे उंगलियों और अंगूठे पर रंग लगाकर तस्वीरें बनाना बहुत दिलचस्प लगता है। अपनी अपनी मर्ज़ी से मुख्तलिफ़ नमूने बनाने के लिए उनकी हौसला अफजाई करें और रग़बत दिलाएँ। सफ़ा नंबर सात। इस सफ़े की बाईं जानिब कुछ तस्वीरों के अधूरे खाके बनाए गए हैं। पहली तस्वीर में हाथी की अधूरी सूंड बनाई गई है। दूसरी तस्वीर में बत्तख की अधूरी तस्वीर है। तीसरी तस्वीर में ऊँट के पैर बनाए गए हैं और चौथी तस्वीर एक मुकम्मल खाका है। आओ कुछ तस्वीरें बनाएँ। किसी ऐसे जानवर की तस्वीर कापी में बनाओ जिसे तुमने देखा है। तीन तीन तलबा के ग्रुप बनाएँ। हर ग्रुप को एक सादा कागज़ दिया जाए। नंबर एक एक ग्रुप की बच्ची कागज़ के ऊपरी हिस्से में किसी जानवर का मुँह और गर्दन बनाए। कागज़ को मोड़कर अपनी तस्वीर को छुपा ले। नंबर दो, दूसरी बच्ची बीच वाले हिस्से में किसी जानवर का धड़ बनाए। नंबर तीन, तीसरी बच्ची किसी जानवर के पैर बनाए।
नंबर चार, अब पूरे कागज़ को खोलो और तस्वीर देखो। बन गया ना दिलचस्प जानवर? अपने साथियों की तस्वीरों को भी देखो। बच्चों की हौसला अफजाई करें कि वो जानवरों को बगैर देखे और अपने आप उनकी तस्वीरें बनाएँ। गिरोह में तस्वीर बनाने के लिए बच्चों को मदद की ज़रूरत पेश आ सकती है। सफ़ा नंबर आठ। किसी पेड़ के नीचे कुछ देर बैठो। गौर से देखो कि पेड़ पर और उसके Aas Pass कौन-कौन से जानवर हैं। डालियों पर डैश डैश डैश, पत्तों पर डैश डैश डैश, तनों पर डैश डैश डैश, ज़मीन पर डैश डैश डैश, दरख्त के एतराफ़ में डैश डैश डैश। अब उन जानवरों को एक तरतीब में लिखो, छोटे से बड़े तक। यहाँ एक से लेकर पंद्रह तक गिनती लिखी हुई है। जिग्जा मुअम्मा। जिग्जा में किसी तस्वीर के ऐसे बिखरे हुए टुकड़े होते हैं कि उनको मिलाने के लिए दिमाग पर बहुत ज़ोर डालना पड़ता है। ये अमल चीज़ों को तरतीब से लगाने का इब्तदाई कदम है। तरतीब से या सिलसिलेवार लगाना बच्चों के अपने ज़ाती तजुर्बे पर मुनहसिर है। चूहा चिड़िया से छोटा भी हो सकता है और बड़ा भी। जानवरों के तईं हिसासियत से पैदा करने के लिए मुख्तलिफ़ अमूर पर बातचीत करें। सफ़ा नंबर नौ। अब तुम भी किसी जानवर की तस्वीर से एक जिग्जा बनाओ। तस्वीर को गत्ते पर चिपकाओ। गत्ते को जानवर की शक्ल में काटो। अब इस गत्ते को पाँच छोटे बड़े आड़े तिरछे टुकड़ों में काटो। इन टुकड़ों को अपने दोस्तों को दो और उन्हें जोड़कर जानवर को पहचानने के लिए कहो। सफ़े पर एक जिग्जा की मिसाल दी गई है। यहाँ एक दरख्त पर मोर बैठा है, जिस पर मुख्तलिफ़ रंग किए गए हैं और जिग्जा पज़ल की आड़ी तिरछी छोटी बड़ी लकीरें बनाई गई हैं। जिग्जा ऐसा बनाया जाए कि उसमें कुछ महारत की ज़रूरत हो, सीधे साधे टुकड़े ना हों जो आसानी से तरतीब दिए जा सकें। बच्चों को इस तरह की सरगर्मियों में हिस्सा लेने का मौका दें और उनके कामों की तारीफ़ करें।
इसी के साथ चौबीस असबाक की किताब Aas Pass का पहला सबक ख़त्म हुआ। सौती ताउन तलत खान।
अभी आप सुन रहे थे ये ध्वनि पाठ्य पुस्तक। तकनीकी नियंत्रण बटी लैंगलिंगडो, तकनीकी सहायक विकास सांगवान, निर्माण सहयोग मीनाक्षी कुकरेती, निर्माण एवं निर्देशन वंदना अरिमर्दन तथा प्रस्तुति C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.